गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, how are you? आप सभी लोग कैसे हो? हम समझ रहे हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। आप लोग हेलो एल्केन के जो पहला वीडियो था haloalkane and haloarene को, हम उम्मीद करते हैं उसको आपने देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पे जाके प्लेलिस्ट है हेलो एल्केन एंड Haloarene 2024 पैसी, उसको आप देख लेंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हेलो एल्केन के जो है नॉमेनक्लेचर के बारे में, क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में हमने केवल हेलो एल्केन का क्या कराया था, हमने आपको इंट्रोडक्शन बताया था। क्या बताया था? हेलो एल्केन का इंट्रोडक्शन किया था और उसके साथ साथ हमने केवल और केवल क्या बताया था, क्लासिफिकेशन बताया था। क्या बताया था? क्लासिफिकेशन। तो ध्यान से समझेंगे, इंट्रोडक्शन और क्लासिफिकेशन के बाद नेक्स्ट जो काम होता है वो होता है IUPAC NOMENCLATURE का। किसका होता है? IUPAC NOMENCLATURE का। तो IUPAC NOMENCLATURE हम करेंगे किसका? हेलो एल्केन और हेलो एरीन का। तो ध्यान से समझेंगे, IUPAC NOMENCLATURE के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली से एक कंपाउंड लेंगे, एक हेलो एल्केन। अभी हम हेलो एल्केन का नॉमेनक्लेचर बता रहे हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम जब हेलो एल्केन को ख़त्म कर लेंगे तो हेलो एरिन बताएंगे, तो हेलो एरिन का हम सेपरेट बताएंगे। तो हम हेलो एल्केन को अलग से सेपरेट पढ़ाएंगे और हेलो एरिन को सेपरेट पढ़ाएंगे। उसके बाद जब एक्सरसाइज करेंगे तो दोनों के क्वेश्चन आप एक साथ कर सकते हैं। तो ये हमारा IUPAC nomenclature of haloalkane. तो जैसे हमारे पास कोई हेलो एल्केन है, यहाँ पर एच सी एच और इस तरीके से देखिए ये हमारा क्या है, सी एल। ये हमारा क्लोरोमेथेन है, कॉमन नेम है, लेकिन इसको हम क्या बोलेंगे, मेथिल क्लोराइड। क्या बोलेंगे? Methyl chloride. देखिए अगर एक कार्बन है तो आप लोगों ने नॉमेनक्लेचर जब सीखा था तो वहाँ पर आपने देखा था एक कार्बन है तो उसको हम क्या बोलते हैं, एक कार्बन की चेन को मेथ बोलते हैं, दो कार्बन की चेन को क्या बोलते हैं, एथ बोलते हैं, तीन कार्बन की चेन को क्या बोलते हैं, प्रोप बोलते हैं, चार को क्या बोलते हैं, ब्यूट बोलते हैं, पाँच को क्या बोलते हैं, पेंट बोलते हैं, छः को क्या बोलते हैं, हेक्स बोलते हैं, सात को क्या बोलते हैं, हेप्ट बोलते हैं, आठ को क्या बोलते हैं, ऑक्ट बोलते हैं, नौ को क्या बोलते हैं, नॉन बोलते हैं, दस को क्या बोलते हैं, डेक बोलते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास क्या है, कार्बन की चेन को हम बोलते हैं। अगर एक कार्बन की चेन है तो मेथ, दो कार्बन की चेन है तो एथ, तीन कार्बन की चेन है तो प्रोप, चार कार्बन की है तो ब्यूट, पाँच कार्बन की है तो पेंट, छः कार्बन की है तो हेक्स, सात कार्बन की है तो हेप्ट, आठ कार्बन की है ऑक्ट, नौ कार्बन की तो नॉन, दस कार्बन की है तो डेक। तो इस तरीके से इसका हम नाम लिखेंगे। इसके पहला कार्बन है तो इसके पहले कार्बन पे क्या लगा हुआ है, क्लोरीन लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, क्लोरीन। तो पहले कार्बन को क्या लिखेंगे, ये हमारा है मेथेन। क्या है, मेथेन है। क्या है, मेथेन है। मेथेन में क्या लग गया है, क्लोरीन लग गया है। तो इसका हम कैसे नाम लिखेंगे, सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखते हैं। किसका लिखते हैं, सब्स्टिट्यूएंट का नाम। तो पहले स्थान पे क्या लगा हुआ है, क्लोरीन, तो बोलेंगे वन क्लोरो, क्या, वन क्लोरो। उसके बाद एक कार्बन की चेन है, सब सिंगल सिंगल बॉन्ड है, तो क्लोरोमेथेन, क्या बोलेंगे, क्लोरोमेथेन, वन क्लोरोमेथेन, ठीक है, मेथेन, वन क्लोरोमेथेन। अगर दो कार्बन की चेन है तो एथ बोलेंगे, ठीक। अगर हमारे पास तीन कार्बन की चेन है तो क्या बोलेंगे, प्रोप बोलेंगे। अगले एग्जाम्पल को हम लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास दो कार्बन की चेन है, यहाँ ये हमारा सी एच थ्री है, ये हमारा पास सी एच टू है, ये क्या है हमारे पास बी आर है, क्या है, बी आर है। तो काउंटिंग हम वहाँ से शुरू करते हैं जहाँ से हमारा जो Halogen है वो क्या है, पहले रहे। तो इसको हम वन नंबर देंगे, इसको क्या देंगे, टू नंबर देंगे। तो ये क्या है, वन टू, दो नंबर है। तो यहाँ पर क्या होगा, एथ, क्या एथ, इससे पहले हम क्या लगाएंगे, वन ब्रोमो, क्या लगाएंगे, वन ब्रोमो एथ एन, क्या है, one bromo ethane. Next आगे हम क्या करेंगे, नेक्स्ट नॉमेनक्लेचर पे देखिए, ये बहुत इजी है IUPAC nomenclature of haloalkane, और यहाँ से बहुत हार्ड क्वेश्चंस नहीं बनते, इसको आप नोट कर लेंगे। यहाँ से बहुत हार्ड क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। तो यहाँ पर समझिए, यहाँ देखिए, जैसे ये आपका बेसिक्स है, क्या है, बेसिक्स है। अब एच थ्री सी सी और यहाँ पर क्या है, C H three C H three, ये हमारे पास क्या लगा हुआ है, सी एच टू, और ये हमारे पास क्या है, आई लगा हुआ है। ध्यान से देखेंगे, इसका हम IUPAC nomenclature करेंगे तो इसको हम क्या करेंगे, पहला नंबर देंगे वन टू थ्री। अब इसको हम क्या बोलेंगे, वन आयोडो, क्या बोलेंगे, वन आयोडो, वन आयोडो। उसके बाद टू पे क्या लगा हुआ है, two two dimethyl, two two dimethyl, two two dimethyl, two two dimethyl. उसके बाद प्रोपेन, क्या बोलेंगे, प्रोपेन। आपको याद होगा एन इन आइन में अगर कार्बन कार्बन के बीच किसी हाइड्रोकार्बन में सब सिंगल बॉन्ड है तो कार्बन कार्बन अगर सिंगल बॉन्ड है तो इसको हम बोलते हैं एन, और कार्बन कार्बन अगर कहीं डबल बॉन्ड है तो उसको बोलते हैं हम इन, और कार्बन कार्बन कहीं ट्रिपल बॉन्ड है तो उसको क्या बोलते हैं, आइन। ध्यान से समझेंगे एन इन आइन का कंसेप्ट। अगर कार्बन कार्बन क्या है, डबल बॉन्ड है कहीं तो उसको हम एन बोलते हैं, कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है तो इन बोलते हैं, और carbon car-, carbon carbon double bond है तो इन बोलते हैं, ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन बोलते हैं। ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है। आपका नंबर ऑफ, अ, कार्बन कैसे काउंट करते हैं उसको क्या बोलते हैं, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड है तो उसको क्या बोलते हैं, और यहाँ पर आपका Halogen सब्स्टिट्यूट है। देखिए Halogen सब्स्टिट्यूट आपको बताए थे कि क्या होता है। देखिए होता क्या है कि एक हाइड्रोजन जो हाइड्रोकार्बन होता है उसका एक हाइड्रोजन को क्या करते हैं हम सब्स्टिट्यूट करके Halogen लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, Halogen लगा लेते हैं। तो ध्यान से समझिए, तो हम क्या करते हैं, अब अगर इससे बड़ा भी कोई नाम है तो आप कर सकते हैं, कुछ भी नाम है। जैसे हमारे पास सिंपली हमने ले लिया एच एच, उसके बाद सी सी एल, मान लो यहाँ पर हमने क्या ले लिया, सी एल ले लिया, यहाँ पर हमने एच ले लिया। तो यहाँ ध्यान से देखो, यहाँ पर दो कार्बन की चेन है, इसको हम वन बोलेंगे, इसको हम टू बोलेंगे। क्या बोलेंगे, टू बोलेंगे। तो वन टू क्या बोलेंगे इसको, वन वन डाई क्लोरो, क्या है, one comma one di chloro, क्या one one di chloro ethane, क्या है इसका नाम, एथ एथ एन है, क्या है, ethane, one one di chloro ethane इसका नाम है। तो अगर हम इसके बाद जैसे कुछ भी ले लेते हैं तो उसका नॉमेनक्लेचर आप इजी वे में कर सकते हैं। यहाँ पर जो IUPAC nomenclature of haloalkane आता है, आपके बोर्ड लेवल पे आता है, वो कुछ हार्ड नहीं होता है। अब इसमें थोड़ा सा आपको सस्पेंस कभी-कभी हो सकता है, और कहाँ हो सकता है, इस तरह के कंपाउंड में हो सकता है जिसमें डबल बॉन्ड हो। क्या हो, डबल बॉन्ड हो। जैसे हमारे पास सी, यहाँ से देखिए ध्यान से, सी और यहाँ पर सी, सी और यहाँ पर सी। देखिए ये इस तरीके से हमने चार कार्बन बना दिया है। अब एक कार्बन की तरफ हमने लगा दिया है डबल बॉन्ड, ये इधर हमने क्या लगा दिया, डबल बॉन्ड लगा दिया, और इधर क्या लगा दिया हमने, क्लोरीन लगा दिया। क्या लगा दिया, क्लोरीन लगा दिया। देखो अब हम क्या करेंगे, इसकी वैलेंसी को पूरा करेंगे। यहाँ पर एक हाइड्रोजन लिख देंगे, यहाँ पर एक हाइड्रोजन लिख देंगे। अब इस कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट हो गई। अब इस कार्बन की वैलेंसी और उसके बाद इस कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट हो गई, और इसकी भी कंप्लीट हो गई, और इसकी भी कंप्लीट हो गई। तो अब यहाँ पर क्या है, आपके पास सस्पेंस होगा कि हम कार्बन को फर्स्ट नंबर दें, उस कार्बन को फर्स्ट नंबर दें जहाँ पर हेलोजन लगा हुआ है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। अगर हेलोजन और डबल बॉन्ड इस तरीके से दिख रहे हैं कि डबल बॉन्ड एक टर्मिनल पे है और हेलोजन दूसरे टर्मिनल पे है, एक किनारे पर आपका हेलोजन है, दूसरे किनारे पर आपका क्या है, डबल बॉन्ड है। तो यहाँ पर हम प्रियरिटी डबल बॉन्ड को देते हैं, न कि हेलोजन के देते हैं। क्या यहाँ पर प्रियरिटी हम क्या देते हैं, डबल बॉन्ड को देते हैं, न कि हम हेलोजन के देते हैं। तो यहाँ पर इस कार्बन को हम फर्स्ट नंबर दे देंगे, इसको हम सेकेंड नंबर दे देंगे, इसको हम क्या देंगे, थर्ड नंबर देंगे, इसको हम फोर्थ नंबर देंगे। बस यही थोड़ा सा चेंज होता है जब हमारे पास क्या होता है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आ जाता है। तो हम कभी भी हेलोजन का प्रेफरेंस डबल और ट्रिपल बॉन्ड से पहले नहीं देंगे, क्योंकि डबल बॉन्ड का जो प्रेफरेंस है आपका वह क्या है, हेलोजन से ज़्यादा है। तो इसको हम पहले काउंट करेंगे। अब ये हमारा क्या है, फोर क्लोरो, क्या है ये हमारा फोर क्लोरो, क्या है, फोर, फोर क्लोरो। उसके बाद क्या है, ब्यूट, क्या लगेगा, चार कार्बन के लिए लगेगा ब्यूट। और उसके बाद डबल बॉन्ड है, क्या है, डबल बॉन्ड है, but one ene, E N E क्यों लगा है, इन इसलिए लगा है कि यहाँ पर क्या है, डबल बॉन्ड है। अगर सिंगल बॉन्ड होता तो एन होता है। इस तरीके से सिंपली जो भी आपके पास हाइड्रोकार्बन है उसका आप नोमेनक्लेचर कर सकते हो। उसके जो है लंबाई से कोई लेना देना नहीं। जैसे अब हम क्या कर रहे हैं, आपको थोड़ा सा लंबा चेन करके दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पर जैसे सी, देखिए C H three, C H three single bond, C H two, और यहाँ पर हमारा क्या लगा है, सी एच, यहाँ पर लगा है हमारे पास बी आर, और यहाँ पर हमारे पास सी एच टू, और यहाँ पर है सी एच, यहाँ पर लगा है सी एल, और यहाँ पर हमारे पास सी एच, और यहाँ पर हमारा क्या लगा है आई, और ये क्या है हमारा सी एच थ्री। ध्यान से समझिए, अब इसमें हम काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट करेंगे, हम काउंटिंग वहाँ से स्टार्ट करेंगे जहाँ से हमारे Halogen को क्या मिले, कम नंबर मिले। क्या मिले, कम नंबर मिले। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे काउंटिंग। यहाँ से अगर स्टार्ट करते हैं तो ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। देखिए हम प्रेफरेंस हमेशा Halogen को क्या देते हैं, पहले ही प्रेफरेंस देते हैं। और अगर हम काउंटिंग इस ट्रेन तरफ से करें, ये हमारे पास वन आएगा, ये हमारे पास टू आएगा, ये हमारे पास थ्री, ये हमारे पास फोर, और ये हमारे पास, ये हमारा जो है ये पांचवा कार्बन है, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, छठवां कार्बन है, और यहाँ पर क्या है, सातवां कार्बन है। तो इस तरीके से हमको काउंटिंग उधर से करनी होगी हमेशा, जहाँ से Halogen को क्या मिले, लोएस्ट नंबर मिले। क्या मिले, लोएस्ट नंबर मिले। तो ये हमारा हो जाएगा, इसका हम नाम लिखेंगे। तो नाम लिखने के लिए हम क्या करेंगे, अल्फ़ाबेटिक आर्डर का यूज करेंगे। तो पहले ए आता है, फिर बी आता है, फिर सी आता है। तो पहले ए आता है, फिर बी आता है, फिर सी आता है, फिर आई आता है। तो यहाँ पर देखो पहले आएगा फाइव ब्रोमो, क्या आएगा, फाइव ब्रोमो, फाइव ब्रोमो, उसके बाद थ्री क्लोरो, क्या, थ्री क्लोरो, थ्री क्लोरो, उसके बाद टू आयोडो, क्या, उसके बाद टू आयोडो, टू आयोडो, और सात कार्बन है तो क्या रहेगा, हेप्ट, क्या रहेगा, हेप्ट रहेगा, और सब सिंगल बॉन्ड है तो क्या रहेगा, एन रहेगा। तो ये हमारा इस तरीके से नॉमेनक्लेचर है और इसको आप आसानी से कर सकते हैं, इसमें कोई आपको परेशानी नहीं हो सकती है। मान लो अगर कोई समस्या है तो आप कमेंट करें, हम आपके हर कमेंट का रिप्लाई करेंगे। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपके जो है पूरे कोर्स हम क्या करेंगे, कवर करेंगे और प्रैक्टिस कराएँगे बहुत ही बेहतर तरीके से। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगला जो टॉपिक होता है IUPAC NOMENCLATURE के बाद आता है, वो आता है nature of C X bond. क्या आता है, ये क्या आता है, तीसरा जो टॉपिक होता है वो क्या होता है, nature of C X bond, nature of, nature of C X bond. देखिए स्टेप बाय स्टेप हम करा रहे हैं। अगर आप Ncert की बुक देखोगे या फिर अपना सिलेबस देखोगे तो ये सिलेबस के अकॉर्डिंग और आपके Ncert के अकॉर्डिंग है। तो nature of C X bond की हम बात करते हैं। Nature of C X bond यानी कि जो हमारे पास है हेलो एल्कीन और Haloarene है, तो यहाँ पर जो हमारा कार्बन Halogen bond है, क्या है हमारा कार्बन Halogen bond है। देखिए जैसे ये हमारे पास एच है, H C C और ये हमारे पास क्या है, एक्स, एक्स मतलब Halogen. अब इसमें ये जो बात आपको एक्सप्लेन करनी है कि nature of C X bond है, कार्बन और Halogen के बॉन्ड का नेचर कैसा होता है। देखिए नेचर में आप लोगों ने पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा तो आपको हम बता दे रहे हैं कि आपके बॉन्ड जिस तरीके से होते हैं, आयनिक बॉन्ड होते हैं, क्या होते हैं, आयनिक बॉन्ड होते हैं, और उसी तरीके से आपके क्या होते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं। क्या होते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं। तो जस्ट उसी तरह से आयनिक और कोवेलेंट नेचर ऑफ बॉन्ड होते हैं। क्या होते हैं, देखो कोऑर्डिनेट एक होता है, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर कोऑर्डिनेट को आप क्यों नहीं बता रहे हो, तो हम बताएँ कोऑर्डिनेट का यहाँ पर कोई रोल नहीं होगा, इसलिए हम कोऑर्डिनेट को एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। नेचर ऑफ बॉन्ड में हम दो ही चीज़ को लेते हैं, ध्यान से सुनते रहिएगा। नेचर ऑफ बॉन्ड में हम क्या करते हैं, केवल दो ही चीज़ को लेते हैं, एक आयनिक बॉन्ड को लेते हैं और एक हम कोवेलेंट बॉन्ड को, आयनिक नेचर और कोवेलेंट नेचर को। तो आपने फजान्स रूल में अगर पढ़ा होगा, याद होगा तो बड़ी अच्छी बात है। इलेवेंथ में एक फजान रूल था, उसमें बताया गया था कि अगर कोई कोवेलेंट बॉन्ड है तो उसमें भी आयनिक करेक्टर होता है, और कोई आयनिक बॉन्ड है तो उसमें भी क्या होता है, कोवेलेंट करेक्टर होता है। क्या होता है, आयनिक बॉन्ड में कोवेलेंट करेक्टर और कोवेलेंट बॉन्ड में आयनिक करेक्टर। तो यहाँ पर हमारे पास जो सी एक्स बॉन्ड होता है ये हमारा होता है कोवेलेंट बॉन्ड। कैसा बॉन्ड होता है, कोवेलेंट बॉन्ड। ये इसको बोलेंगे हम क्या, कोवेलेंट बॉन्ड। लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड होने के बावजूद यहाँ पर क्या होता है, आयनिक नेचर होता है। क्यों नेचर होता है आयनिक, क्योंकि एक्स की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, एक्स की जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है वह सी के इलेक्ट्रोनिगेटिविटी से ज़्यादा है। देखो अगर हम बोलेंगे कंप्लीटली कोवेलेंट बॉन्ड की, तो कंप्लीटली कोवेलेंट बॉन्ड जिसमें कोई भी पोलर नेचर ना हो वह सेम तरह की एटम में बनता है जिनके बीच इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस क्या है, जीरो है। तो अगर कार्बन कार्बन के बीच कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा तो ये आपका हंड्रेड परसेंट कोवेलेंट माना जाता है। क्या माना जाता है, हंड्रेड परसेंट कोवेलेंट माना जाता है। लेकिन अगर हम बात करें ऐसे एलिमेंट्स के जिसके इलेक्ट्रो, जिसके बीच क्या होता है, एक का, अ, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा होता है, दूसरे का इलेक्ट्रोनिगेटिव कम होता है, तो ऐसे में जो नेचर ऑफ बॉन्ड की हम बात करते हैं वो हमेशा क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड में भी क्या हो जाता है, आयनिक नेचर हो जाता है। क्या हो जाता है, आयनिक नेचर आ जाता है। क्या आ जाता है, आयनिक नेचर। तो आयनिक नेचर क्या है कि यहाँ पर क्या होता है, बॉन्ड में पोलरिटी आ जाती है और यहाँ पर क्या बन जाते हैं, डाइपोल बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, डाइपोल बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, डाइपोल। ध्यान से समझिए, तो डाइपोल बनेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, पार्शियल निगेटिव आ जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा, पार्शियल पॉजिटिव आ जाएगा। देखिए पार्शियल निगेटिव क्यों है, क्योंकि ये जो है कोवेलेंट बॉन्ड को क्या कर रहा है, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, और पार्शियल पॉजिटिव क्यों, क्योंकि इसकी तरफ से बॉन्ड क्या हो रहा है, इध-, इधर थोड़ा सा शिफ्ट हो रहा है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम आयनिक नेचर। क्या बोलते हैं, आयनिक नेचर। तो यहाँ पर क्या होता है, पार्शियल प्लस और यहाँ पर क्या आता है, पार्शियल निगेटिव। तो कभी भी हमारे पास अगर दो इस तरीके से आ, कोई आपके पास एलिमेंट है जो आपस में मिलके क्या बनाते हैं, कंपाउंड बनाते हैं, तो ऐसे कंपाउंड में हमेशा ही जो आपका जो होता है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है और उसकी तरफ पार्शियल निगेटिव, और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा कम होती है उसकी तरफ पार्शियल पॉजिटिव। तो ये हमारा क्या है, nature of C X bond. अगर हम nature of C X bond की बात करें, इसको हम एक्सप्लेन करना चाहें तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे there are the, uh, partial negative charge on the chlorine atom and partial positive charge on the carbon atom. ऐसा पार्शियल पॉजिटिव होता है कार्बन पर और, अ, उसके बाद हमारे Halogen पर क्या होता है, पार्शियल निगेटिव होता है। और ये हमारे आयनिक नेचर में होते हैं, क्या होते हैं, आयनिक नेचर में होते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस होता है। क्या होता है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस होता है। तो जो nature of C X bond होता है ये क्या होता है, ये हमारा आयनिक नेचर में आ जाता है। क्या आ जाता है, आयनिक नेचर में आ जाता है। और इसे हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं पोलर बॉन्ड। क्या बोल सकते हैं, पोलर बॉन्ड। क्या बोल सकते हैं, पोलर बॉन्ड। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक्सप्लेन करेंगे। एक्सप्लेन करके हम लिखेंगे तो आप इसको भी नोट कर लेंगे। क्या बोलेंगे, nature of C X bond में अगर आपको लिखना है थोड़ा बहुत तो आप यही लिख देंगे कि nature of C X bond क्या, the nature of, the nature of C X bond, carbon halogen bond is a polar in nature, इसे कर सकते हैं, is polar in nature, polar in nature because, because यहाँ पर क्या कर सकते हैं, because the electronegativity of, electronegativity of halogen X is greater than the electronegativity of carbon. क्या, greater than the electronegativity of, electronegativity of carbon. और इसके नीचे आप लिख लेंगे, अ, इन Haloalkane, एल्केन, ठीक। कार्बन बियर, देखो बियर दो तरीके का होता है, एक होता है जो है बी डबल ई आर वाला बियर और एक होता है बी ई ए आर वाला बियर। तो यहाँ जो हम लिखेंगे वो बी ई ए आर वाला बियर होता है, ठीक। Carbon bear, B E A R bear, partial, तो बियर का मतलब रखता है, partial positive charge, positive charge and halogen bear, halogen bear B E A R partial negative charge, partial negative charge, partial negative charge. इसको आप नोट कर लेंगे। जो नेक्स्ट टॉपिक है अब प्रिपरेशन ऑफ हेलो एल्केन है। क्या है? प्रिपरेशन ऑफ हेलो एल्केन। देखिए एक लेक्चर में हम अगले लेक्चर में प्रिपरेशन ऑफ हेलो एल्केन को आपको समझाएंगे डिटेल में, क्योंकि प्रिपरेशन ऑफ हेलो एल्केन का जो लेक्चर होगा वो लंबा होगा, क्योंकि यहाँ पर ढेर सारे रिएक्शन होंगे और बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन होगा। तो अभी आपके लिए इस वीडियो में इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि आपका नोट, आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी किया करें, दोस्तों में शेयर जरूर करें ताकि उनको भी ये अपडेट मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में और प्रिपरेशन ऑफ हेलो एल्केन के साथ। टेक केयर तब तक।